हालो, नमस्ते, मैं हूँ आशी और भभ फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल आशीयो टिप्स पे तो, आज का टॉपिक ये होने वाला है कि आपका जो पेट है वो फूला हुआ दिखाई देता है जी हां फूला हुआ दिखाई देता है बाहर निकला हुआ दिखाई देता है वजह से आपका जो पेट है वो जादा दिखाई देता है औरो की कमपेरिजन में तो यह जो प्रॉब्लम होती है यह क्यों होती है यह प्रॉब्लम होती है इसी लिए क्योंकि आपके पेट में गैस तहएर पम लिवर में इनल्खानी को इस ड्हुत रिवर संवहुत मुद्धनिस अगर और से एक पाड़ा। धी निवार निकालंगे ओर हमें डिटॉक्स करेंगे हमारे पेट को साफ करेंगे हमारी बड़ी बोडी को साफ करेंगे अन्दर से तो ये जो योगा आसन है इन्हें आप कोई भी कर सकते हैं तो इन्हें जरूर करना बताती हूँ मैं आपको कि ये किस तरह से होंगे उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नौटिफिकेशन के लिए बेल आइकिन को दबाना बिलकुल मत भूलेगा जो आपका एक पैर है वो एकदम सीधा रहेगा जो दूसरा पैर है वो इस तरह से आपके सीधे वाले पैर के थाई पर उसका पंजा रहेगा इस तरह से और हमें पकड़ना है अपने पैर का अंग उठा इस तरह से अब आप जाहें तो आपके पैरों के जो पंजा है उसे भी पकड़ सकते हैं लेकिन अगर हाथ ही नहीं जा रहा है तो अब हम क्या करेंगे तो उसके लिए आप अपने जितना हो सके जितना स्टार्टिंग में हाथ पहुच रहा है आप वहां तक जाते हुए अपने साई अपने पैर को इस तरह से पकड़ कर थोड़ी देर कले कमर सीधी करेंगे और ब्रीदिंग लेंगे ब्रीद इन एंड ब्रीद आ उच ब्रीद इन नल्यदा चीज़ सेम चीज दूसरे वह एक आप रेपीट करेंगे मैं जाधा समय नहीं ले रही हूं किसी भी आसन में लेकिन आपको ले ला है हाथो को इस तरह से पकड़ लीजिए पं जो क कमरसी थी, breathe in and breathe out, अब इस तरह से पैरों को सीधा कर लीजिए, अब हम करेंगे अगला आसन, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, इस तरह से अपने अंगुठों को पश्चिमोत तासना है, आप अपने पैरों को आगे की तरफ पकड़ने की कोशिश करेंगे, यानि इससे आप आपका जो पेट है, वो दबे, आपका स्टमक दबे और हमारा, जो पेठ है, वो साफ होने में मदद मिले, तो आप क्या करेंगे, इस तरह से घड़ा जिकेंगे, इस तरह से, कोशिश करनी है, जिन लोगों से कम होगा, तो आपने पैरों को पकड़ लीजिए, अपने अगर कि अंद ब्रीद आप्ट बोड़ी को रिलाक्स छोड़ देंगे इस तरह ऐसे अगले आसन की तरफ चलते हैं तो यह आसन बहुत अच्छा है आपको आसन करते करते ही आपको फील होगा कि जो आपके पेट में पुरानी से पुरानी गैस जो है भरी पड़ी है तो वो भी आपक को खुद करते करते फील होगा तो आपको क्या करना है इस तरह से अपने गुट्नों पे इस तरह इस आ जाना है अब हम थोड़ा पीछी की तरफ होंगे हमारा जो चैस्ट एरिया है उसे अब हमें मैट पर लखना है और हमारी जो हाथ है वो इस तरह से सीधे होंगे और इस और ऐसे आप देखते जाहिए ब्रीव इन थोड़ी देर के लिए इसी तरह रहेंगे अब इस तरह से फुल हातों का सपोर्ट बनाईए और अपने इस तरह से आप उपर की तरफ आ जाएंगे ठीक है थोड़ी देर के लिए हम केटन काउ पोज करेंगे ताकि हमारी जो स्पाइन है जो रीड की हट्टी है वो भी ठीक से काम करें और उसमें भी चिकनाहट जो है बनी रहे ब्रीड इन इस तरह से उपर की तरफ सर करेंगे ब्रीड आउट में सर नीचे की तरफ जाएगा कमर जो है अंदर की तरफ ब्रीड इन अंद ब्रीड आउट ब्रीड इन अंद ब्रीड आउट ब्रीड इन यही से हम अगले पॉश्चियर की तरफ अगले स्टैप में चलते हैं तो उसके लिए क्या करेंगे अब हमारा एक पैर जो है हम आगे की तरफ लेंगे इस तरह से अब आप लोगों से जितना हो पाए आप उतना आगे की तरफ लेंगे और थोड़ी देख लिए इसी एक करिएगा कि जो आपका पैर का पंजा है वो सामने की तरफ देखता हुआ होना चाहिए बॉड़ी को प्रेशर मत दीजिए हलकी हलकी ब्रीधिंग नाक से लेते रहिए और नाक से हमें छोड़ते रहना है मुझ से हमें सासों को बाहर नहीं निकालना है अगर आपसे नाक से नह सेम चीज रिपीट करेंगे इस तरह से एक पैरो को इस तरह से आप बदल लेंगे और आप दूसरा पैर जो है वो आगे की तरफ रहेगा थोड़ी देर के लिए ब्रेदिंग ब्रेद इन एंड ब्रीद आउट ब्रेद इन एंड ब्रीद आउट ठीक है इस तरह से करने के ब मलासन, अब मलासन के फाइदे जो है इतने हैं, कि मलासन एक ऐसा अकेलासन है, जो कि अगर आप यह अकेलासन भी कर लेते हैं, तो यह आपके मल, नाम में ही मलासन है, तो मतलब कि यह आपके पेट की गंदगी को साफ करता है, आपके मल को जो है बाहर निकालता है, और आपके बोड़ी को अंदर से साफ करता है. तो ये किस तरह से होगा? ओर जिन लोगों से नहीं होगा? नहीं बैठा जाता है मलावसन में, वो किस तरह से बैठेंगे? वो जानेंगे. तो उनका एक तरीका ये सिंपल तरीका ये है, एक तक्या रख लीजिए और अपने हिप्स के नीचे तक्ये को रख दीजे और आपके जो दोनों हाथ है वो जुड़े हुए आपस में होने चाहिए आप अपने माइंड को रिलेक्स कर देंगे कमार एकदम सीधी रखेंगे और थोड़ी देर के लिए इसी में ही हम बैठे-बैठे अराम से अपने आपको रिलेक्स करते हुए नॉर्मल ब्रीधिंग and breathe out breathe in and breathe out breathe in breathe out breathe in and breathe out breathe in and breathe out breathe in and breathe out ठीक है इतना अब जिन लोगों से नहीं होगा वो लोग अपने हिप्स के नीचे तक ये को रख कर इसी सेम पॉस्चर पे बैठ जाएंगे ठीक है अब जादा जिनको दिक्कत है वो लोग क्या करेंगे पानी की एक बॉटल साथ में लेके बैठेंगे और धीरे धीरे जब तक वो पांच मिनिट के लिए कम से कम इसी एक मलासन में आपको बैठे रहना है सुबह सुबह अब पानी इसको साथ साथ आपको जो पूरी दो बॉटले हैं वो अपने पास भरके रख लेनी है और पानी को पीते जाना है जब तक कि आपको प्रेशर फील नहीं होता है अब आप देखेंगे कि आप जब थोड़ी देर बैठेंगे और पानी पीते रहेंगे आप वो पानी कैसा होना चाहिए वो पानी होना चाहिए हलका गुनगुना मतलब कि थोड़ा सा गरम होना चाहिए गरम पानी जब हम मलासन को करते-करते पीएंगे तो उससे क्या होगा हमारे पेट की गंदगी, हमारे पूरे शरीर की गंदगी जो है वो मल के रूप में बाहर अपने आप आजाएगी तो अगले आसन में अब हम क्या करेंगे पवन मुक्तासन करेंगे जो कि हमारी गैस को निकालने के लिए बहुत अच्छा आसन है तो उसके लिए अराम से लेट जाएंगे थोड़ी देर के लिए ब्रीधिंग करेंगे ब्रीध इन अब दोनों पैरो से सेम चीज रिपीट करेंगे पैरो को उपर की तरफ उठाईए और गुटनों को चैस्ट के नजदीक ले कराईए इस तरह ऐसे एकदम खीचा हुआ होना चाहिए आप ध्यान देंगे कि आपके जो हिप्स है यहां आपको अवरूल पूरा प्रेशर फील हो क्योंकि आपके जो पेट है वो दबेगा आपके थाइस से अपने सर को उपर की तरफ उठाईए थोड़ी बहुत नॉर्मल ब्रीधिंग लेते रहेंगे जिन लोगों को गर्दन में प्रॉब्लम है सवाइकल की प्रॉब्लम है वो लोग अपनी गर्दन को मैट पर अराम से इस तरह से रख कर भी कर सकते हैं चीक है और नॉर्मल ब्रीधिंग एक हलकी हलकी ब्रीधिंग लेते रहें अब आप साइड वाइस खड़े हो जाएंगे बैट जाएंगे चीक है इस तरह से अब यह जो आसन है वो अगर आप डेली बेसस पर करते हैं और मैंने आपको कम टाइम के लिए बताया है लेकिन आप इसे बहुत अच्छे से धीरे-धीरे अपने माइन को रिलाक्स करते हुए टाइम लेते हुए करते हैं तो आप देखेंगे कि आपको कितने अच्छे देली अगर करेंगे तभी आपको रिजल्ट्स अच्छे मिलेंगे और एक और बात इसे बहुत है जब हम लेट उठते हैं अब लेट उठते हैं तो इससे क्या होता है कि हमारी बॉडी में हमारे पेट में प्रेशन नहीं बन पाता है आप सुबह जल्दी उठने की कोशिश करिए रात को जल्दी सोने के यादर डालिए मैं हर वीडियो में कहती हूँ हेल्दी लाइफस्ट्राइल का मतलब ही ये है जल्दी खाना जल्दी सोना और जल्दी ही उठ जाना इससे हमारी बॉडी जो है अपने वक्त पर काम करती है हमारी बॉडी का भी एक टाइम होता है अगर आप सुबह उठ जाते हैं और अगर आप 5 बजे भी नहीं उठते हैं 6 बजे भी उठ जाते हैं तो आपको अच्छे से आपका पेट साफ होता है ठीक है उसी के साथ अगर यह आप आसन करते हैं तो एक पर करके जरूर देखना आज के लिए सिफ इतना ही अगला टॉपिक बता दीजिएगा लाने की कोशिश करूँगी और उसी के साथ साथ चैनल को सस्क्राइब करना बिलकुल मत भूलिएगा तो मिलते हैं नए वीडियो पे आपके ही टॉपिक के साथ बबाए